नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया Mock Questions for Prelims में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। 28 मई 2021 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चेक करते हैं। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के through. Question number 1, sale of government securities by the Reserve Bank of India is expected to lead to. Video pause कीजिए और आंसर भी बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option B, increase in interest rates. देखिए इकोनॉमी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर UPSC Prelims में पूछते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसको छोड़ देते हैं नेगेटिव मार्किंग के डर से, क्योंकि इस तरह की क्वेश्चंस का जो ऑप्शन है वो ज़्यादा ट्रिकी रहता है। पर दोस्तों ये जो क्वेश्चन है काफ़ी डायरेक्ट क्वेश्चन है। देखिए इसमें ऑप्शंस क्या-क्या दिया है। Decline in foreign investment, increase in production, reduction in unemployment. देखिए Reserve Bank of India government securities sell करने से इन तीनों में कोई फर्क नहीं पड़ता, पर इंटरेस्ट रेट्स में फर्क पड़ता है। अब देखिए आपको ये समझना होगा ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या होता है। देखिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बोल सकते हो आप। बेसिकली गवर्नमेंट एक गारंटी देता है, एक सर्टिफिकेट देता है। बेसिकली अगर हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदेंगे, जैसे कि आप बॉन्ड खरीदते हो, ठीक है, मतलब आपके पास पैसे हैं तो आप जाके गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद रहे हो, तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी एक गारंटी है। इसमें इंडिया में सबसे सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट माना जाता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का एक मैच्योरिटी पीरियड होता है, मैच्योरिटी पीरियड के बाद इंटरेस्ट के साथ मतलब थोड़ा ज़्यादा पैसा मिल जाता है हमें, काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट रेट भी है। बेसिकली इंटरेस्ट रेट नहीं बोल सकता, कूपन रेट बोलते हैं इसको। मतलब मान लो 100 रुपया का एक यूनिट सिक्योरिटी है तो आपको करीब 98 या 97 में दे देगा, ठीक है। जब बेचोगे, जब, जब मैच्योर हो जाओगे तब आपको 100 में बिक जाएगा। तो इस तरह की प्रॉफिट मिलते हैं आपको। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बैंक्स अक्सर खरीदते हैं, जो कमर्शियल बैंक्स हैं। जब भी Reserve Bank of India government securities sell करते हैं ना, कमर्शियल बैंक जाके ज्यादा पैसे उसमें इन्वेस्ट करते हैं। इससे क्या होगा, इनकी जो रिजर्व रखना पड़ता है रिजर्व बैंक में वो भी पूरा हो जाएगा और इनमें इंटरेस्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह गवर्नमेंट सिक्योरिटीज सेल या परचेज करने से मार्केट में जो मनी सर्कुलेशन है इसको Reserve Bank of India regulate कर सकता है, ठीक है। वैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास कई सारे ऑप्शन है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं मार्केट में जो मनी सप्लाई उसको इंक्रीज करने के लिए। देखिए मार्केट में मनी सप्लाई ज़्यादा होने से क्या होगा, आपको पता ही है, इन्फ्लेशन हो जाएगा, ठीक है। अगर कम होने से डिफ्लेशन होगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास एक ऑप्शन है ओपन मार्केट ऑपरेशंस, जिसमें ये purchase and sale of G secs आता है। जी सेक्स मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। अब देखिए दोस्तों, आप सोच रहे होंगे purchase and sale of G secs से मनी सर्कुलेशन कैसे कम या ज़्यादा हो सकता है। देखिए दोस्तों, मान लो मार्केट में मनी ज़्यादा हो गया, पैसे ज़्यादा घूम रहा है, जिससे इन्फ्लेशन हो सकता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ क्या करेगा, Reserve Bank of India on behalf of central government क्या करेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल करने लगेगा, बेचने लगेगा, तब क्या करेंगे, जितने भी बैंक्स है कॉमर्शियल बैंक्स, वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदेंगे, क्योंकि उनका तो फायदा है उसमें से, ठीक है। ज्यादा बैंक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदने से या पैसे उधर डाइवर्ट करने से क्या होगा, मार्केट में ज्यादा पैसा निकलेगा नहीं, मतलब बैंक्स जो है ज्यादा पैसे फिर देगा ही नहीं किसको, पब्लिक को। बेसिकली कोई बिजनेस शुरू करने के लिए या कोई काम कराने के लिए अगर हमें लोन चाहिए तो रिजर्व बैंक, सॉरी, जितने भी कॉमर्शियल बैंक्स है वो ज़्यादा हमें एंकरेज नहीं करेंगे। बड़े बड़े बिजनेस जैसे करोड़ों रुपए, रुपये लगता है उसके लिए लोन के लिए आप कॉमर्शियल बैंक पहुंच जाओगे तो आपको इतना ईजिली लोन नहीं मिलेगा, क्योंकि इनके पास पैसे ही नहीं रहेंगे लोन देने के लिए, क्योंकि ये मैक्सिमम पैसे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदने में लगा देते हैं जितने भी कॉमर्शियल बैंक है। तो इसी तरह मार्केट में जो पैसे निकलते हैं, सर्कुलेट होते हैं, वो कम हो जाते हैं। तो क्या होगा इसके साथ साथ ये जो कमर्शियल बैंक है वो इंटरेस्ट रेट भी बढ़ा देगा, क्योंकि जब पैसे कम है, डिमांड ज्यादा है तो इंटरेस्ट रेट बढ़ना है। अब देखिए वाइस वर्सा आप सोच लो, अगर पैसे कम है मार्केट में, ठीक है, तो government reserve bank of India क्या करेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदने लगेंगे ओपन मार्केट से। तब क्या करेगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पैसे ज्यादा डालेंगे और सिक्योरिटीज को खरीद लेंगे, तो सीधा ऑपोजिट इंपैक्ट होगा, ठीक है। इंटरेस्ट रेट जो है वो कम हो जाएगा और लोन ज्यादा देने लगेगा, क्योंकि ज्यादा लिक्विडिटी आ गया, ज्यादा पैसे आ गया बैंकों के पास। तो इसी तरह reserve bank of India money circulation को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। अब देखिए, there is an inverse relationship between bond prices and interest rates. Thus purchase of bonds via OMO raises the prices of bonds and reduce rates vice versa, ठीक है। ये मैंने बता दिया आपको, मतलब बॉन्ड्स परचेस करने से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का जो प्राइस है वो भी बढ़ता है एंड रेट्स जो है वो कम हो जाता है। उल्टा सोच लो, अगर सेल ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज करेंगे, सेल ऑफ बॉन्ड्स करेंगे गवर्नमेंट, तो क्या होगा, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का प्राइस है वो कम हो जाएगा एंड इंटरेस्ट रेट है वो ज़्यादा हो जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, एक्चुअली थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसमें, फिर मैं बता रहा हूँ ये बहुत बेसिक टॉपिक है। इस तरह आप बेसिक समझोगे तो आप इस तरह के क्वेश्चन का आंसर आराम से बता पाओगे, ठीक है। So the answer is here very clear, sale of government securities by RBI is expected to lead to increase in interest rates. Question number 2. According to the Ministry of Labour, Government of India, which of the following labor force comes under the unorganized labor force in India? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, 1, 2, 3 and 4। ये चारों जो है दोस्तों अनऑर्गेनाइज्ड लेबर फोर्स में आता है। एक बात मैं आपको बताऊं दोस्तों, इंडिया में जितने भी जॉब फोर्स है इसमें 90% से एबो जो है दोस्तों अनऑर्गेनाइज्ड जॉब फोर्स में आता है, ठीक है। ऑर्गेनाइज्ड फोर्स जो है हमारे लेबर फोर्स में बहुत ज़्यादा कम है अगर आप कंपेयर करोगे अनऑर्गेनाइज सेक्टर से, ठीक है। आप देखिए ministry of labour government of India के वेबसाइट में जाओगे ना, आपको अनऑर्गेनाइज्ड लेबर फोर्स के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बार मेंस में भी शायद एक क्वेश्चन पूछा था अनऑर्गेनाइज्ड लेबर सेक्टर के बारे में। देखिए अनऑर्गेनाइज्ड लेबर फोर्स को मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने चार विभागों में डिवाइड किया है, under terms of occupation, under terms of nature of employment, under terms of specially distress category and under terms of service category. आप पढ़ लीजिएगा इसमें कौन कौन सा सेक्टर्स आता है, कौन कौन से काम करने वाले लोग आता है, very important for our examination point of view, ठीक है।
अब देखिए हमारे क्वेश्चन में क्या क्या लिखा है, small and marginal farmers, migrant workers, building and construction workers, midwives etcetera. तो इसमें माइग्रेंट वर्कर्स सबसे इंपॉर्टेंट है, इसके चलते काफ़ी न्यूज़ भी आ रहा है। मैंने एक क्वेश्चन डाला ही इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली एक बात किया है माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में या सॉरी अनऑर्गेनाइज लेबर फोर्स के बारे में, ऐसा एक सजेशन उन्होंने दिया है, इनका पूरा लिस्ट ले लो, इनका पूरा एक नॉमिनल रोल तैयार कर लो, कितने लोग इस तरह अफेक्टेड है। आपको पता ही होगा माइग्रेंट वर्कर्स जो है ये कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से काफ़ी अफेक्टेड है, इनका काम पूरा रुक गया है। वैसे जो माइग्रेंट लेबर्स भी हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करते हैं, कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से जो लॉकडाउन ये सब हुआ, इसकी वजह से इनका काम रुक गया, इसकी वजह से हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी एक हद तक अफेक्ट हुआ है, ठीक है। So here our answer is option D, 1, 2, 3 and 4। Question number 3, consider the following statements regarding insurance penetration in India which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option B, 3 only, statement 1 and 2 गलत है। देखिए दोस्तों, इंश्योरेंस पेनेट्रेशन इसका मतलब क्या होता है, मतलब जितने लोग इंश्योरेंस लिया है हमारे पूरे पॉपुलेशन में कितने लोग इंश्योर्ड है, इसको बोलते हैं इंश्योरेंस पेनेट्रेशन। वो इंडिया में कितना है कितना नहीं है, ये इसके रिगार्डिंग एक रिपोर्ट आया है, ठीक है। अब देखिए पहले हम स्टेटमेंट देख लेते हैं। Insurance penetration in India is currently at 3.7% of GDP compared to the world average of 6.31%. अगर आप वर्ल्ड या ग्लोबल एवरेज कंपेयर करोगे तो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन जो इंडिया में है वो कम है, ओनली 3.7% ऑफ जीडीपी है, वेरास वर्ल्ड एवरेज कितना है 6.31 है। अब देखिए एक रिपोर्ट आया था, growth in life insurance sector has slowed to 11 to 12%। ठीक है, पैंडेमिक की वजह से लोग क्या है ज़्यादा पैसे बचा रहा है, ये स्टॉक्स में या लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज में वगैरह लोग ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसा एक रिपोर्ट आया था, इसलिए life insurance sector slow down हुआ है 11 से 12%। अब आईआरडीएआई के बारे में Malhotra committee report very important, देखिए 1999 में मल्होत्रा कमेटी रिपोर्ट के रिकमेंडेशन से insurance regulatory and development authority constitute किया था एज एन ऑटोनॉमस बॉडी। फिर 2000 में इसको as a statutory body incorporate कर लिया गया, ठीक है। स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब क्या है, इसके लिए पार्लियामेंट ने एक लॉ पास किया, ठीक है। पूरा इंश्योरेंस इंडस्ट्री को रेगुलेट एंड डेवलप करते हैं आईआरडीए है। तो हमारा स्टेटमेंट देख लीजिए दोस्तों, insurance penetration in India which is more than world average, बिल्कुल गलत। Growth in life insurance sector has increased in fiscal 2020, गलत, कम हुआ है। ये तो सिंपल स्टेटमेंट है, सारे सेक्टर तो डाउन ही हुआ है, ऐसे कम ही सेक्टर है जो थोड़ा सा बढ़ा है ये पैंडेमिक के टाइम में या फिस्कल 2020 में। आईआरडीए के बारे में स्टैट्यूटरी बॉडी लिखा है, very correct. So answer is option B, 3 only. Question number 4, consider the following statements with respect to one Gujjars which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option C, 2 and 3 only, statement 1 गलत है। देखिए वन गुज्जर से रिलेटेड एक न्यूज़ आया था दोस्तों। ये न्यूज़ में बताने से पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं ये कौन है। They are forest dwelling nomadic community inhabiting the foothills of Himalayan state such as Uttarakhand, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir. तो बेसिकली हिमालयास के फुट हिल्स में कौन कौन से स्टेट में है, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू एंड कश्मीर में आपको दिखेगा वन गुज्जर्स।
Usually they migrate to grasslands, जिसको बुग्याल्स बोलते हैं, located in the upper Himalayas with their buffaloes and return only at the end of monsoons to make their makeshift huts, deras in foothills. दे लो, देख लो दोस्तों, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग माइग्रेट करते हैं हिमालयास में जो ग्रासलैंड्स है जिसको बुग्याल्स बोलते हैं। बुग्याल्स मेरी प्रोनाउंसिएशन सही है या गलत है मालूम नहीं, फिर मैं बता रहा हूँ। ये लोग माइग्रेट करते हैं बेसिकली, ठीक है। एक टाइम पे हिमालयास में ग्रासलैंड्स में लोग माइग्रेट करते हैं और काफ़ी महीने बाद वापस आता है। Traditionally practice buffalo husbandry, family owns up to 25 herds of buffalo. तो बेसिकली डेयरी इंडस्ट्री है, दूध बेचते हैं। Uttarakhand high court, high court has reprimanded the state government for stopping some one Gujar families on the way to Govind Pashu Vihar National Park. ये देखिए, ये प्रॉब्लम हो गया था। जो उत्तराखंड के स्टेट गवर्नमेंट है, ये जो वन गुजर कम्युनिटी को ये जो माइग्रेट करते हैं ना ये लोग, मैंने बताया 2-3 महीने के लिए माइग्रेट कर लेते हैं, ये मना कर ले क्योंकि इनको गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क के अंदर से जाना होता था, तो नेशनल पार्क के अंदर ऐसे जाना वो लोग अलाउ नहीं किया। तो इन्होंने कोर्ट में जाके बोल दिया कि हमें ऐसे अलाउ नहीं कर रहे हैं, हम इस तरह सर्वे भी नहीं कर पाएंगे करके। तो इन्होंने ये बोला, हाईकोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि वन गुजर का जो राइट है, मतलब हिमालयन अल्पाइन मीडोज जो बुग्याल्स बोलते हैं, ग्रासलैंड्स बोलते हैं, उधर जाने का ये कोई रोक नहीं सकता क्योंकि इनकी लाइफ ही उसमें डिपेंडेंट है, इनको जाना ही है। ये आर्टिकल 21 का वायलेशन है, इस तरह बोला, ठीक है। तो वैसे यही जान लीजिए, उत्तराखंड हाईकोर्ट ने वन गुजर्स को गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क के अंदर से जाने का अनुमति दे दिया है, ठीक है। तो इसलिए न्यूज़ में आया था। तो गोविंद पशु नेशनल विहार नेशनल पार्क के बारे में जितना इन्फॉर्मेशन लेना है वो ले लीजिए आप लोग, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट प्रोटेक्टेड एरिया है, काफ़ी न्यूज़ में भी आया है। अब देखिए दोस्तों हमारा स्टेटमेंट्स में क्या क्या लिखा है। They are forest dwelling nomadic community inhabiting the foothills of Aravalli ranges, बिल्कुल गलत। They traditionally practice buffalo husbandry, correct. They possess legitimate permits to enter the summer homestead, homestead inside Govind Pashu Vihar National Park. देखिए दोस्तों ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि आप देखोगे वन गुजर्स के बारे में इनके पास लेजिटिमेट परमिट्स है, मतलब लेजिटिमेट मतलब क्या होता है, अप्रूव्ड बाय द लॉ। इनके पास एक्चुअली परमिट है पर स्टेट गवर्नमेंट इनको रोक रहा था, right. So answer is option C, 2 and 3 only. Question number 5, Volatiles investigating polar exploration rover Viper, a lunar rover is developed by which of the following space agencies? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option B, National Aeronautics and Space Administration, NASA. तो नासा ने एक नया लूनार रोवर डेवलप किया है, शॉर्टली ये भी लॉन्च किया जाएगा। वैसे नासा का ऑलरेडी रोवर्स काफ़ी सारे उन्होंने डेवलप किया। मार्स में जो परसेवरेंस है और एक रोवर, इसका नाम मैं भूल गया, बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। नासा ने दो रोवर अभी ऑलरेडी उनका मार्स में है, दूसरे का नाम क्या है? Volatiles investigating polar exploration rover के बारे में देखिए नासा ने डेवलप किया है, नवंबर 2023 तक ये भे-, भेजेंगे। ये सोलर पावर में रन करते हैं। बाकी डिटेल्स आप पढ़ लीजिएगा दोस्तों, वैसे बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको होना चाहिए। Answer is option B, National Aeronautics and Space Administration.
तो दोस्तों हमारा डेली फाइव Mock Questions इधर खत्म हो रहा है। कल एक क्वेश्चन पूछा था, which one of the following is the appropriate reason for considering Gondwana rocks as the most important of rock system of India? Answer is option B, more than 90% of India's coal reserves are found in them. Direct question है, डायरेक्ट आंसर है, ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। अब देखिए आज का question, which one of the following statement is not true? इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन कुछ समझ में आ रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है। ऐसा है तो आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कैसा लग रहा है, ताकि मैं कुछ इंप्रूव कर सकूँ। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.